गुद मॉर्निंग गाइस इस राज महरे इंफरंट आफ यू और जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि हम लोग जो नेक्स वीडियो देखने वाले हैं वो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है हमारी और वो वीडियो जो है वो क्या है फ्रेंच चानल तो आप लोग देखना और समझना पड़ेगा तो आप लोग सभी जानते हैं कि हम लोग ने चार्ट तरह की सेंटेंसे पड़े थे कौन से अफर्मेटिव नेगेटिव इंटारीगेटिव और वह सेंटेंस और इनके फॉर्मूले भी बनाना आप देख चुके तो वैस टैंसे हमारे पास 12 कि पास 12 साफरा है जासा कि आप डालोग चार्ट में देख रहें तो थे सेंसे को समझने के लिए थी सबसे इंप्लडन फैक्टर्स होते हैं जिने हमें प्रोपर ली समझते हैं कि तुछ शैल को अपे Cosmic पा करकि तो आरह इस चार को समझ लेंगे तो करेंसे वाँचान और तो सबसे पहले चीज हम देखते हैं आज प्रेंस को पहचाने कैसे तो बहुत ही ज़्यादा इसी है गाइस देखिए मैंने आपर प्रेजेंट के चालोगों प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट कॉंटिनियर्स प्रेजेंट प्रेजेंट कॉंटिनियर्स उसी तरह से पास्ट के और फ्यूचर के चार्ट बना रखें बस आपको इन्हें अब सबसे तीन चीजों की एकार्डिक समझ रहें तो पहली चीज हम लोग देखने वाले थे क्या पहँचान ये तो बहुत ही जादा एजी है जब भी आप प्रेजेंट सिंपल करें तो हिंदी बात के अंत में क्या आ मतलब हिंदेश के यंदे में ये चीज आएकि अब कोई भी कॉजिएश आप पर होती है रहा रहा और रहा जिस अब प्रेजेंट का है तो रहा है पास्ट का है तो रहा था और में दौन हो। इस तरह से continuous पैचान होगा थी है अब इसके आप gender change कर जाते है इसके लिए रही है रहे है रहाँ था है इस तरह थी और तीस रत जो होता है perfect कोई भी perfect की पैचान होती है क्या चुका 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 जब भी कोई से मतलब हमारा की सी इस से होता है ताइमिंक से सब्נव्ह शली भी जिकेंट चाहा है थी रहा है रहा था रहा होगा इसे प्लब कहें लिए कि जो एख ऊजय है ता है ता था गावी गे रहा है रहा था रहा होगा चुका है चुका था चुका होगा से रहा है से रहा था से रहा होगा आप इसे कंप्रीट कर चुके हैं वह है क्या पहचानना आप दोनों टेंसे को अलग जो करने वाली चीज होती है सब्सक्राइब करते हैं तो प्रेजेंट सिंपल इसका जो हैं वह क्या होगा डू और प्रेज़ करें देट ये उसी तरह से फ्यूचर से या तो यूज करेंगे से यह कहां आयो और वी के साथ बाकि आप आज मॉडर्न ग्रामर में हर जगे भी यूज कर सकते सभी के साथ नोड़ा हो जो ना कोई भी कॉंटिनियस इसका हैं रहेगा इस एमार प्रेजेंट कॉंट प्रेजेंट का वाज और वेर इनका हर जागे बील रहेगा लेकिन इसके साथ आप क्या लगाएंगे बी कोई भी परफेक्ट मतलब प्रेजेंट परफेक्ट का यह लगाएंगे है और हैस और पास्त का उसी से ठीक अपोजिक हैट यह और इसका मैंने आपको बता दिया हर अधिक खुब्र रहेगा लिएंगे उसके साथ आप क्या यूज करेंगे जैसे आपने कांव डिया हैँगर हैँ जोड मतलब तो जो कि अटेग कहने बीदा मतलब आपकी पर फेक्ट में सेम भाई यह प्र फ्रफेक्ट हो जाती है बस उसके साथ क्या जो जाता है बीन तो इ इसे दरे से सेव्पीग यहां की यहां बिल है प्लस बीन को इस दरे से हमें दूसरा इंपौर्टंट फैक्टर कवर कर लिए है क्या है विल्पक्रा बहुत ही ज़्ञादा इसी है तूरस बिट्ट इस ए मारी फैब और हैब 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 है में हैड वी इसे भी बहुत इसली समझ बारे होंगे अब पीसरा सबसे इंपॉर्टन फैक्ट जो होता है वह होता है हमारा क्या वार्ट की फॉर्म यूज करना तो बहुत ही इसली है कोई भी सिंपल बने वर्ट की कौनसी फॉर्म लगाना है कि यहां जाता है इसमें वर्फ की सब्सक्राइब परस्ट करने आब यहीं चीज में आपको बाद सिंपल वाले चप्टर में बहुत एजी समझा कर इसे देख सकते हैं कि कैसे लगाना क्या करना यहां फॉटली याग रखना है क्या कि जो हेल्पिंग बर्व है क्या डिट वह अफर्मेटिव के साथ यूज नहीं होती इन दोनों टाइंसे में पहली और दूसरी चीज क्या है कि आपको यहां बाप पे फोकस करें तो हट जगे कोई भी सिंपल पर आपकी कौन सी फॉर्म ल पास्ट या फ्यूचर कॉंटिनेयस इन के साथ आपको इंजी करना है कोई भी परफेक्ट यूज कर पढ़ें बर्व की थाड़ फॉर्म ये स और कोई भी परफेक्ट कॉंटिनियस पढ़ें बीन के साथ आप अपक्या जोड़ दोगे भी आइञ जी हाना हाद रज़े बीन कोई भी कॉंथी बढेंगे सब्सक्राइब में और कॉछ पर्फेयर बढेंग और उसलिए टाइम पनलिए हमें क्या लगाना होता है इसमें और सिंस और लगाना है मैं आपको तो टेंस पढ़ाते समय काफी अच्छे से क्लियर करा चुका हूं यस आप पुराने वीडियो को देखें इसली घबर हो जाएगा तो यह रहा आप लोगों का पूरा एक टेंस चार्ट जिसके देखते हुए आप बहुत ही इसली सारे टेंस को समझ सकते हैं जैसे कोई भी आप कि बारा की वारा सेंटेंस हते किवर करा के दिखाते हुए जिसे आप बहुत ही इसली समझ पाएंगे जैसे देखते हैं में पढ़ाता हूं मैं पढ़ाता था आई टोॉट मैं पढ़ाँगा I will teach मैं पढ़ा रहा हूं I am teaching मैं पढ़ा रहा था I was teaching मैं पढ़ा रहा हूँगा I will be teaching मैं पढ़ा चुका हूँ I have taught मैं पढ़ा चुका था I had taught मैं पढ़ा चुका हूँगा I will have taught मैं सुभा से पढ़ा रहा हूँ I have been teaching since morning I had been teaching since morning I will have been teaching since morning तो आप देख रहे हैं इन sentences को आपना प्रॉपर सेंटेंस को लिखें और उसे एक की बारा फॉर्म बनाके देखें तो बहुत ही इजी लिए आप इस चार्ट के दूरूर्स को समझ सकते हो जहां भी आपको दिखा कि आप सेंटेंस के रफ में क्या है चुका था था चुका था मतलब आप देखेंगी चुका मतलब perfect था मतलब past क्यों हो जाएगा past perfect यानि क्या करना होगा subject head और verse की third form बाकिक चारो फॉर्मले तो बनाना आपको मैं बहुत बाहर मता चुका हूँ तो वाईस यह है आप लोगों का चार्ट इस चार्ट को आप पर देखें इस से लिख के ब्रैक्टिस करें और यदि आपको यह चार्ट क्लियर है तो आई होब कि आप चारे टेंस को बहुत ही इसी लिए नहीं समझ सकते हैं तो इस दा राम बाइन तो अंडर्स्टेंड दी टेंस और इनका पूरा डिस्क्रिप्शन आप टेंस के चारे वीडियो देखकर सब्सक्रियर कर सकते हैं मैंने साथ ही आपको इनके यूजर बगेर भी बदा रखें तो आप इन सब चीज़ों को समझ गया होंगे और एक लास्ट चीज बदाना भूल गया हो क्या कि प्रेजेंट सिंपल और पासिंपल यह दो ऐसे तहन से जहां पर यह जो हेल्पिंग बर अब आप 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 टेंसे चार्ट को पूए तरह से समझ गया होंगे इस चार्ट को आप प्रॉपर अपनी कॉपी में लिखें उसकी प्रैक्टिस करें विची वाल देवाइस इसी तरह से आप अमारे वीडियो के साथ बने रहें वीडियो को जादा से जादा लाइक से और सब्सक्राइब करें वाल देख